नमस्कार, capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 24 किरण में विपक्ष का एक और नेता ईडी के सामने बेदम हो गया है। चुनाव के बीच कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका लगा है। झारखंड के मंत्री Alamgir Alam को ईडी ने लंबी पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया। तो कैसे भ्रष्टाचार पर कांग्रेस फंसी है, बताएंगे आपको। साथ ही लगता है कांग्रेस पार्टी ने कबूल कर लिया कि पीएम मोदी के गरीबों को अनाज देने का काम रंग ला रहा है। तभी तो चार चरणों की वोटिंग खत्म होने के बाद कांग्रेस पार्टी ने आज बड़ा ऐलान किया। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि वो पांच किलो की जगह दस किलो का राशन मुफ्त में देंगे। तो कैसे कांग्रेस बैकफुट में आ गई है, ये भी बताएंगे। साथ ही Rahul Gandhi के प्रधानमंत्री बनाने को लेकर हो रही बयानबाजी पर विपक्ष की राजनीति पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और स्टूडियो में मौजूद हैं राजीव जी। तो सबसे पहले डॉक्टर मनीष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राजीव सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ही है, क्योंकि बस अभी कुछ देर पहले ही एक बड़ी खबर ये सामने आई कि ईडी ने लंबी पूछताछ के बाद Alamgir Alam को गिरफ्तार कर लिया है। चुनाव के बीच में कांग्रेस को कितना बड़ा झटका लग गया?
ये कांग्रेस को झटका, ये तो कांग्रेस के लिए एक भूकंप की तरह है। इस पार्टी में जितने नेता हैं इनको इस पर बोलना चाहिए और Rahul Gandhi को सबसे पहले आगे आकर बात करना चाहिए कि ये सैंतीस करोड़ रुपया कहां से आता है, ये सैंतीस करोड़ रुपए का खेल ये किसके लिए चल रहा है। ये जो बार बार ये सवाल उठाते हैं कि देखो भाई करोड़पतियों को पैसे दिए जा रहे हैं, तो Alamgir Alam कहां से करोड़पति बना? ये आप ही की पार्टी का है, ये कैश कांड वाले लोग हैं, ये इधर उधर पैसे लेकर जाते हैं, पश्चिम बंगाल चुनाव में पैसा जा रहा है झारखंड से। ये तो साबित करता है कि जहां पर कांग्रेस की सरकार है वहां पर कांग्रेस का वसूली गैंग हावी है। ये जो पैसे मिल रहे हैं, ये पैसे ये दिखा रहा है कि झारखंड में केवल हेमंत सोरेन करप्शन नहीं कर रहा, ये जो जंतर मंतर पर बैठकर और फिर रामलीला मैदान में एक बड़ा सा आयोजन करके ये लोग सुनीता केजरीवाल और कल्पना सोरेन को साथ में बिठाकर कहते हैं कि ईडी है जो गलत कर रही है, सीबीआई गलत कर रही है, मोदी सरकार इन लोगों को गिरफ्तार कर रही है। ये अब जवाब दें कि Alamgir Alam की गिरफ्तारी क्यों हुई और जो घंटों तक पूछताछ की जा रही है उसमें जो सबूत सामने आ रहे हैं ये तो ये लोग छिपा लेंगे, लेकिन जो सैंतीस करोड़ रुपया, ये छोटी मोटी रकम नहीं है, ये पैसे जो कैश में मिले हैं, ये क्या इसका भी जवाब ये लोग यही देगा कि ईडी की टीम ने जाकर पैसे वहां रखवा दिए? अब तो तुम्हें शर्म आनी चाहिए और बताना चाहिए, ये खुल के बोलना चाहिए कि अगर हमारी पार्टी में भी कोई करप्ट लीडर है तो उसको गिरफ्तार होना चाहिए, गिरफ्तार किया जाना चाहिए। अब इन लोगों को इस अगले तीन चरणों के चुनाव में इसका जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि पिछली बार भी जब 200 करोड़ रुपया कांग्रेसी नेता के घर से मिला था, पीएम मोदी ने बात की थी और आज के बाद फिर से ये मुद्दा उठेगा। अभी झारखंड में चुनाव होना बाकी है, ये तो 13 मई से शुरू ही हुआ है और अब आगे झारखंड में भी ये मुद्दा उठेगा, बिहार में भी उठेगा और पूरे देश में कांग्रेस को जवाब देना पड़ेगा कि सैकड़ों करोड़ रुपया इसकी सरकारों में जो बंदरबाट किए जाते हैं, मंत्रियां जो इतने मंत्री हैं वो सब करोड़ों में जब रखते हैं तो आला कमान को कितने पैसे देते होंगे। ये सारे लोग कांग्रेस के झारखंड से ये दो दो तीन तीन बार Rahul Gandhi से मिलने के लिए आए थे पिछली बार कि हम उस सरकार में कोई ऐसे मंत्रालय चाहिए जो कि हेमंत सोरेन कब्जा करके बैठे हुए हैं। ये यहां से इंस्ट्रक्शन मिला, कुछ मंत्रालय का रिडिस्ट्रीब्यूशन हुआ और फिर ये सामने आ रहा है कैश कांड। तो ये नहीं कह सकते कि भूपेश बघेल को मुख्यमंत्री बनाया गया छत्तीसगढ़ का, इसीलिए कि भूपेश बघेल इन लोगों के बहुत करीबी थे, इसलिए बनाया गया कि हजारों करोड़ रुपया छत्तीसगढ़ में जो उगाही किए गए उसका कितना पैसा राहुल और सोनिया गांधी तक पहुंचा। ये डीके शिवकुमार को इग्नोर करके सिद्धारमैया को बनाया गया, उसकी वजह भी यही है कि वहां से उगाही करके कितना पैसा लाया जा रहा है। तो ये कांग्रेस का चाल, चरित्र और चेहरा जो भी अब सामने आ रहा है, क्योंकि ईडी और सीबीआई एक्टिव मोड में है। ये पहले की सरकारों की तरह नहीं है कि तुम भी खाओ हम भी खाते हैं, इन सुरक्षा एजेंसियों को, जांच एजेंसियों को साइड में रखे रहो। अब समय बदल गया है, तो इन लोगों का कुकर्म पाप जो है वो सामने दिखाई पड़ रहा है, जो आगे के एक सीटों पर पूरा समीकरण इसका बदल के रख देगा।
बिल्कुल, भ्रष्टाचार पर खुलासे हो रहे हैं तभी जनता भी नकार रही है और लगता है मनीष सर इसीलिए कांग्रेस पार्टी ने ये जो फ्री फ्री राशन का दाव जो है वो खेल रही है। पीएम मोदी पांच किलो राशन दे रहे हैं, लेकिन अब कांग्रेस पार्टी ये कह रही है कि हम पांच क्या दस किलो फ्री में अनाज बांटेंगे। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि चार फेज की वोटिंग अब पूरी हो चुकी है, अब कांग्रेस को ये दाव क्यों याद आ रहा है?
ये तो टोटल सरेंडर है। अब आप देखिए, 10 किलो अनाज बांटेगी ये इंडी गठबंधन। आधा से ज्यादा चुनाव हो चुका और जिस पॉलिसी को लेकर तमाम लोग जनता में गए थे कि प्रधानमंत्री मोदी ने देश को गरीब बंदी कर दिया, करोड़ों लोगों को ऐसी हालत पे लाकर के खड़ा कर दिया कि जिसमें ये कह रहे हैं कि उनको तो अनाज के लिए भी भीख मांगना पड़ता है।
और इस पॉलिसी के ऊपर ये लोग कटाक्ष कर रहे थे और पूरा कैंपेन चला रखा था कि ये कोई अच्छी नीति नहीं है कि आप गरीबों को अनाज दे रहे हो। आप इस चीज को समझिए। तो इतने सारे चुनाव हो गए, आप एक नीति के ऊपर कटाक्ष करते रहे, उसके खिलाफ कैंपेन करते रहे और अचानक से आप कहते हो कि वो 5 दे रहे हैं, हम 10 देंगे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि बाकी सारी चीजें, वो भाषण जो है वो बेकार की है, वो अपनी जगह पे है। इन लोगों को मालूम चल गया कि ये जो मोदी ने 2000 रुपए हर कुछ महीने में बैंक में वो ट्रांसफर होता है और जो अनाज आता है महिलाओं के पास, वो बहुत ज्यादा असर दिखा रहा है, काम कर रहा है। गरीब झांसे में नहीं आ रहा कि 1 लाख रुपए दे दूंगा तो ये कर दूंगा तो वो कर दूंगा, चांद तारे ला दूंगा। ये जो विपक्ष जो अभी तक प्रॉमिसेस कर रहा था उसका जमीन के ऊपर कोई असर नजर नहीं आ रहा। They don't buy it. Rahul Gandhi और तमाम लोग जो लगातार एक से बढ़कर एक प्रॉमिसेस कर रहे हैं, लोग उस पर यकीन नहीं कर रहे हैं। और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खड़गे साहब ने ये बातें कह दी, इसका मतलब ये है कि ये ऑलरेडी चुनाव हार चुके हैं। ऐसे नहीं अमित शाह कह रहे हैं कि अभी तक जितने चुनाव हुए उसमें ही हम बहुमत आ गया, अब आगे की कहानी हम आगे बताएंगे। तो ये तो एक बहुत बड़ा जो है सवाल विपक्ष के ऊपर अब खड़ा हो रहा है कि जिस नीति को आप गलत बता रहे थे, हिंदुस्तान के लिए शर्म की बात बता रहे थे, अब आपको उसी लाइन पे आना पड़ रहा है। तो प्रधानमंत्री मोदी अब तक जिस तरह से नजर आ रहे हैं और अभी पिछले 2 दिनों में बनारस के बाद जो माहौल बना है उससे साफ-साफ लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी एक बहुत ही ऐतिहासिक जीत के ओर वो अग्रसर है।
तो क्या लगता है इससे कांग्रेस पार्टी को कोई फायदा होगा क्या राजीव सर? एक और मेरा सवाल आपसे ये है कि Rahul Gandhi की पीएम उम्मीदवारी को लेकर ये क्या चल रहा है विपक्ष में?
देखिए, कांग्रेस पर अब लोगों ने भरोसा करना छोड़ दिया है। आप खजाना खाली करके किसी भी तरीके से फ्री में चीजें बांटकर या फिर पूरे अर्थव्यवस्था को चौपट करके लोगों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करो, लेकिन लोग हर जगह क्या नारा लगा रहे हैं। कर्नाटक में जैसा हुआ, इन लोगों ने फ्री का वादा किया और उसके बाद जो नए तरीके से वहां पर इस्लामिक तुष्टिकरण हुआ, उसमें एक बच्ची की हत्या हो जाती है और वहां की महिलाएं ये बोलना शुरू कर देती है, हमें फ्री में राइड्स नहीं चाहिए, बस पर हम फ्री में नहीं जाना चाहते हैं, हमें महालक्ष्मी योजना का पैसा नहीं चाहिए, हमें घर में मुफ्त में बिजली नहीं चाहिए, हमें अपने बेटियों की सुरक्षा चाहिए। आप ये सोच लो कि कोई भी व्यक्ति जो ये सोचता है कि देश चले बढ़े और हमारा भी काम चलता रहे, उसको ये नहीं सोचना चाहिए कि देश कंगाल हो जाए और कुछ दिन के लिए हमें फायदा हो। इसलिए ये कांग्रेस के लिए उल्टा दांव पड़ने वाला है, क्योंकि लोगों ने समझ लिया कि ये 10 किलो अनाज देने की बात अचानक से बीच में कैसे करने लगे। इसका मतलब है कि ये पार्टी चुनाव हार रही है, पिछले 4 चरणों में मोदी बहुमत की तरफ बढ़ रहे हैं, तो अब ये इज्जत बचाने के लिए कुछ नया दांव चल रहा है। इसलिए दूसरी तरफ Rahul Gandhi की बात देखिए, Rahul Gandhi वायनाड से जब चुनाव लड़ रहे थे, वहां भी ये मैसेज देने की कोशिश की गई, यहां प्रधानमंत्री चुन रहे हैं, पिछले चुनाव की बात है। फिर क्या हुआ, वहां के लोगों को लगने लगा ये प्रधानमंत्री तो कभी बनेगा नहीं, तो ये सांसद बन के भी अच्छा काम कर ले, लेकिन वो नहीं हो पाया। तो वहां पर दूसरी बार, इस बार जो चुनाव लड़ रहे हैं उसमें पेच ऐसा फंसा है कि Rahul Gandhi खुद ही ये विश्वास नहीं कर पा रहे वहां से जीत पाएंगे या नहीं जीत पाएंगे। अब रायबरेली की बात है, रायबरेली से भूपेश बघेल को, यहां तक कि हिमाचल के मुख्यमंत्री सुक्खू को, यहां डीके शिवकुमार जा रहे हैं, सारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, बड़े नेता, अशोक गहलोत जैसे नेता रायबरेली में जाकर प्रचार कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है? क्या रायबरेली में या अमेठी में ही बात करें, अमेठी में स्मृति ईरानी चुनाव लड़ रही है, या रायबरेली में जो भारतीय जनता पार्टी के दिनेश प्रताप सिंह हैं उसके लिए सारे भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता जाकर प्रचार कर रहे हैं। एक रैली अमित शाह की होती है, एक रैली हो सकता है पीएम मोदी की हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में जहां-जहां चुनाव हो चुका है, जिन राज्यों में चुनाव खत्म हो गया, उन राज्यों के बड़े नेताओं को वहां भेजा नहीं जा रहा, लेकिन फिर भी ये सबको भेजकर भी थक गए, तो वहां की जनता को बरगलाने की कोशिश करो कि यह प्रधानमंत्री का चुनाव आप कर रहे हैं। इसका मतलब है कि रायबरेली में Rahul Gandhi के लिए प्रतिकूल स्थितियां हैं, वो हारने के कगार पर हैं, तो इमोशनल कार्ड खेल रहे हैं, प्रधानमंत्री बनने की बात कर रहे हैं, अपनी पीढ़ियों का काम दिखा रहे हैं, अपना काम नहीं दिखाएंगे। सोनिया गांधी नहीं बताएंगे कि हमने 2004 से अब तक क्या किया, राजीव गांधी ने क्या किया, इंदिरा गांधी ने क्या किया, फिरोज खान ने क्या किया, जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया, उन लोगों के नाम पर राजनीति कर रहे हो और उन्हीं के कामों पर अब भी वोट मांगोगे तो फिर वहां की जनता समझ चुकी है Rahul Gandhi रायबरेली से हार रहे हैं, इसलिए ये सब बातें चल रही है। और ये बातें जैसे ही चली उसके बाद ये जो अखिलेश यादव है बगले झांकने लगे, क्योंकि ये लोग तो ये समझ रहे हैं,
वो तो सीधा कह रहे हैं कि हम क्यों आपको अपनी रणनीति बनाएंगे कि विपक्ष में क्या चल रहा है पीएम कैंडिडेट को लेकर।
इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जैसे ही Rahul Gandhi के पीएम की बात होगी, उत्तर प्रदेश तो छोड़ दीजिए, पूरे जो अभी बचे हुए सीटें हैं वहां पर सीधे तौर पर यह लगने लगेगा कि ये हिडन एजेंडा चला रहा है Rahul Gandhi को प्रमोट करने के लिए। और जैसे ही Rahul Gandhi वर्सेस पीएम मोदी होता है तो जो दूसरी पार्टी के नेता हैं जो Rahul Gandhi को सपोर्ट करने के लिए आए हुए हैं, उन पार्टियों को भी वोट नहीं मिलेगा, ऐसा अखिलेश यादव समझते हैं। इसीलिए वो बोल रहे हैं कि ये हमारी स्ट्रेटजी है, हम ये बता नहीं सकते, विरोध नहीं कर सकते, समर्थन भी नहीं कर सकते। आप यही कह दो कि Rahul Gandhi तो हमारे प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट हैं, तो वहां से प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट के बारे में कहा गया, नहीं कहेंगे क्योंकि यूपी में ही इसका उल्टा प्रभाव पड़ जाएगा।
बिल्कुल, मतलब कांग्रेस के तमाम नेता मनीष सर Rahul Gandhi के लिए बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन ये विपक्ष में क्या चल रहा है? क्योंकि अरविंद केजरीवाल की बात करें तो वो जेल से तो रिहा हो गए हैं, चुनाव प्रचार भी कर रहे हैं, लेकिन वो स्वाति मालीवाल के मुद्दे पे फंस गए हैं। ममता बनर्जी अलग परेशान है, शरद पवार, उद्धव ठाकरे, हर नेता विपक्ष का कहीं ना कहीं फंसा ही हुआ क्यों है?
देखिए, ये एक अजीबोगरीब सिचुएशन पैदा हो गई है। विपक्ष ममता बनर्जी अलग परेशान, उद्धव ठाकरे अलग परेशान, शरद पवार अलग परेशान, खड़गे साहब को क्या बोलना होता है, क्या कहना होता है, क्या करना होता है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। CongressParty का सारा ध्यान, सारा जो उसको कह सकते हैं कि वो Rahul Gandhi रायबरेली से कैसे जीते उसकी ओर पूरा चला गया है। अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल पूछा गया स्वाति मालीवाल को लेकर के। अब यह सवाल किस लिए इंपॉर्टेंट है, इसके पॉलिटिकल रेमिफिकेशन को समझिए। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि केजरीवाल तो ही पंजाब गए नहीं। प्लान ये बन रहा था कि ये तो बाहर आ गए, माहौल बन गया, चुनाव पलट गया, इतना महान नेता जो है वो जेल से बाहर आया है और जेल से बाहर आकर के वो कोई कमाल दिखाने वाला है। प्लानिंग चल रही थी कि वो यूपी जाएंगे, वो बंगाल जाएंगे, महाराष्ट्र जाएंगे, अलग अलग जगहों पे जाकर के प्रचार प्रसार करेंगे। ये प्लान चल रहा था। अब एक सवाल पूछ दिया गया और सवाल क्यों आया?
भगवान की लाठी पे आवाज नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। बैठे बिठाए स्वाति मालीवाल का मामला आ गया, अब जिससे भी पूछा जा रहा है तो वो होता है नहीं, आप बहुत सारे मीम्स वगैरह देखते होंगे, बहुत सारे रील्स देखते होंगे कि कोई बहुत ही अनकंफर्टेबल सिचुएशन में पकड़ा जाता है तो फास्ट फॉरवर्ड होकर के भागता है। तो खड़गे साहब से पूछा जा रहा है तो कन्नी काट रहे हैं, और अखिलेश यादव से पूछा गया कि भाई बताओ ये स्वाति मालीवाल का क्या मसला है, क्योंकि अब इस मसले में कोई लाग लपेट नहीं है। आम आदमी पार्टी ने इस बात को स्वीकार लिया है कि राज्यसभा की सांसद के साथ चीफ मिनिस्टर के घर में चीफ मिनिस्टर की उपस्थिति में उसके पीए ने बदतमीजी की है, बवाल मचा है। तो आप देखिए, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री मोदी का कैंपेन चल रहा है, बनारस से तो और वो निखर गया, और दूसरी तरफ खड़गे, Rahul Gandhi, प्रियंका वाड्रा, अरविंद केजरीवाल, ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे, शरद पवार सब अपनी ही मुसीबत में बुरी तरीके से फंसे हुए हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
राजीव सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो Alamgir Alam की गिरफ्तारी चुनाव के बीच कांग्रेस के लिए बड़ा झटका है। साथ ही आज कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हमारी सरकार आई तो हम गरीबों को 5 किलो की जगह 10 किलो का राशन मुफ्त में देंगे। खड़गे का ये बयान, ये ऐलान बताता है कि पीएम मोदी की गरीबों को दी जाने वाली राशन की व्यवस्था से जनता खुश है, तभी कांग्रेस अब गरीबों को बेवकूफ बनाने में जुट गई है। साथ ही Rahul Gandhi को इंडिया गठबंधन के पीएम उम्मीदवार बनाने पर भी कांग्रेस मेहनत कर रही है, पर अफसोस कांग्रेस का हर दाव फेल होता नजर आ रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।